सो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं 20,000, 22,000 से कम प्राइस के best gaming smartphone के बारे में, जिसमें आपको देखने को मिल जाएंगे दमदार camera, big battery and powerful processor, जिसमें आप काफी अच्छी तरीके से gaming कर पाएंगे। तो वीडियो में तक बने रहें और आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें ताकि मैं आगे भी आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियो ला सकूं। तो दोस्तों बात करें नंबर पाँच की, तो नंबर टेन पर आता है मी टेन आई, जिसमें आपको देखने मिल जाता है 6.7 इंचेस की हाई रिजोल्यूशन डिस्प्ले और साथ ही आपको मिल जाता है 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट, जो कि गोरिल्ला ग्लास 5 के साथ आता है। और साथ ही बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि gaming के लिए काफी पावरफुल प्रोसेसर माना जाता है। और दोस्तों बात करें इसके रैम रोम की, तो इसे तीन वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जो कि आता है सिक्स जीबी रैम के साथ sixty four GB, six GB RAM के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी और एट जीबी रैम के साथ one twenty eight GB internal storage के साथ में। और साथ ही इसमें आप मेमोरी कार्ड लगाकर 512 तक एक्सपेंड कर पाएंगे। और साथ ही फिंगरप्रिंट सेंसर इसके राइट में देखने को मिल जाता है, जो कि काफी फास्टली काम करता है। साथ ही दोस्तों इसमें आपको देखने को मिल जाता है क्वाड रियर कैमरे का सेटअप, जिसमें 108 plus eight plus two plus two pixel का कैमरास देखने को मिल जाते हैं। और साथ ही इसके फ्रंट में देखने को मिल जाते हैं 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर का सपोर्ट और साथ ही इसमें आप 4K video recording कर पाएंगे। दोस्तों बात करें इसकी बैटरी की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाती है 4820 मेगाहर्ट्ज की पावरफुल बैटरी, जो कि 33 वॉट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट करेगी। तो दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो ये आपको 22,000 में देखने को मिल जाएगा। तो साथ ही दोस्तों बात करें नंबर चार की, तो नंबर चार पर आता है I Q Z three, जिसमें आपको देखने को मिल जाता है 6.6 इंचेस का high resolution IPS LCD display. साथ ही यहाँ देखने को मिल जाता है 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट, जो कि गोरिल्ला ग्लास 3 के प्रोटेक्शन के साथ आता है। और साथ ही बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन 768 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि gaming के लिए काफी पॉपुलर प्रोसेसर है। और साथ ही बात करें इसके स्टोरेज की, तो इसे तीन वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जो कि आता है सिक्स जीबी के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज के साथ और एट जीबी रैम के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी और एट जीबी रैम के साथ to fifty six GB storage के साथ। और साथ ही इसमें देखने को मिल जाता है डेडिकेटेड स्टोरेज स्लॉट, जिसे आप वन टीबी तक एक्सपेंड कर पाएंगे। और साथ ही दोस्तों इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफी फास्ट और एक्यूरेट वर्क करेगा। तो अब बात करें इसके कैमरे की, तो इसमें आपको ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको 64 megapixel plus two plus eight megapixel plus two megapixel का कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। तो वहीं इसमें 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और साथ ही इसमें आप 4K video recording भी कर पाएंगे। और साथ ही बात करें इसकी बैटरी की, तो इसमें आपको 4400 की बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि 55 वॉट के फास्ट चार्जर के सपोर्ट करेगी। तो दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस की, उसके प्राइस होंगे 19,990 रुपीज। तो दोस्तों अब बात करते हैं नंबर तीन की। तो दोस्तों नंबर तीन पर आता है Redmi Note 10 Pro Max, जिसमें आपको देखने को मिल जाता है 6.67 इंचेस की high resolution super AMOLED display, जिसमें आपको देखने को मिल जाता है 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट, जो कि गोरिल्ला ग्लास 5 के प्रोटेक्शन के साथ आता है। और साथ ही बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन 730G का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि एक gaming प्रोसेसर है। तो साथ ही बात करें इसके रैम और स्टोरेज की, तो इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया है तीन वेरिएंट में, जो है सिक्स जीबी रैम के साथ सिक्सटी फोर जीबी और सिक्स जीबी रैम के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी और एट जीबी रैम के साथ one twenty eight GB storage के साथ लॉन्च किया गया है। और साथ ही इसमें देखने को मिल जाता है डेडिकेटेड स्टोरेज स्लॉट, जिसमें आप 512 तक स्टोरेज कर पाएंगे। और साथ ही इसमें राइट साइड में माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, जो कि काफी फास्टली काम करता है। और साथ ही दोस्तों बात करें इसके कैमरे की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है क्वाड रियर कैमरे का सेटअप, जिसमें आपको 108 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 5 प्लस 2 मेगापिक्सल का सेटअप देखने को मिल जाता है। और साथ ही इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। साथ ही इसमें आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों बात करें इसकी बैटरी की, तो इसमें आपको 5020 की बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि 33 वॉट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करेगी। तो दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो ये स्मार्टफोन आपको फ्लिपकार्ट पर 18,000 में देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बात करें नंबर टू की, तो नंबर टू पर आता है Realme X3 super zoom smartphone. इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिल जाता है 6.6 इंचेस की high resolution IPS LCD display. साथ ही इसमें आपको देखने को मिल जाता है 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट, जो कि गोरिल्ला ग्लास 5 के प्रोटेक्शन के साथ आता है। बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन 855 का, का पावरफुल प्रोसेसर। दोस्तों ये gaming के लिए काफी पावरफुल प्रोसेसर है। इस स्मार्टफोन में आप PUBG, Free Fire, Call of Duty जैसे हाई ग्राफिक्स गेम आसानी से खेल पाएंगे, वो भी एच डी आर सेटिंग पर। साथ ही बात करें इसके स्टोरेज की, तो इस स्मार्टफोन को तीन वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जो कि आता है एट जीबी रैम के साथ वन ट्वेंटी एट जीबी और एट जीबी रैम के साथ टू फिफ्टी सिक्स जीबी और साथ ही ट्वेल्व जीबी रैम के साथ टू फिफ्टी सिक्स जीबी स्टोरेज के साथ। और दोस्तों इसमें आपको एस डी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलता है। और साथ ही इसमें साइड में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, जो कि काफी फास्ट और एक्यूरेट वर्क करेगा। और साथ ही बात करें इसके कैमरा की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा क्वाड रियर कैमरे का सेटअप, जिसमें आपको 64 मेगापिक्सल का plus 8 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel का रियर कैमरा सेटअप। और साथ ही इसमें देखने को मिल जाता है 32 मेगापिक्सल का डुअल सेल्फी कैमरा। और साथ ही इसमें आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और साथ ही बात करें इसकी बैटरी की, तो इसमें आप 4200 मेगाहर्ट्ज की पावरफुल बैटरी देख पाएंगे, जो कि 30 वॉट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करेगी। तो दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस है 22,000। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं नंबर वन स्मार्टफोन की, तो नंबर वन पर आता है पोको X3 Pro, जिसमें आपको देखने को मिल जाएगी 6.67 इंचेस की IPS LCD display और साथ ही इसमें देखने को मिल जाता है 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट, जो कि गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन के साथ आएगा। और साथ ही बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा 860 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जिसमें आप Free Fire, PUBG, Call of Duty जैसे हाई ग्राफिक्स गेम आसानी से खेल पाएंगे। तो दोस्तों बात करें इसके रैम और स्टोरेज की, तो इस स्मार्टफोन को दो वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जो कि आता है six G B RAM, one twenty eight G B storage और eight G B one twenty eight G B storage के साथ। और साथ ही इसमें देखने को मिल जाता है एक डेडिकेटेड स्टोरेज स्लॉट का ऑप्शन, जिसमें कि आप वन टी बी तक S D card slot use कर पाएंगे। और दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं इसके राइट साइड में, जो कि माउंटेन फिंगरप्रिंट सेंसर होंगे। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके कैमरा की, तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है क्वाड रियर कैमरे का सेटअप, जो कि 64 megapixel plus 8 megapixel plus 2 plus 2 का सेटअप। और साथ ही इसके फ्रंट में देखने को मिल जाता है 20 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर का सपोर्ट, जिससे कि आप 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और साथ ही बात करें इसके बैटरी की, तो इसमें आपको 5160 की पावरफुल बैटरी देखने को मिल जाएगी, जो कि 33 वाट के फास्ट चार्जर के साथ आता है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, तो ये आपको फ्लिपकार्ट पर 19,000 में देखने को मिल जाएगा, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो दोस्तों यही थे 20 और 22,000 के अंडर 5 best gaming smartphone. तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो प्लीज हमें कमेंट करके बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। Thanks for watching.